हेलो फ्रिंट्स विल्कम टू मैं चैनल एपीजी अब्दुलकलाम भारत के पूर्व राष्टपती जिनका जन 15 अक्टूबर 1931 को रामेश्वरम तमिल नाडू में हुआ वे एक महान वेग्यानिक इंजिनियर और एक सिक्चक भी थे इनका जीवन अपने आपने आपने आज की पीडी के लिए एक मार्क दर्शन है जो बताता है कि परिस्तिते चाहे कुछ भी क्यों ना हो अगर हमने सोच लिया है तो ब्रह्माण की समस्त सक्तिया हमारे अनुकूल हो जाती है तो आज हम एपीज अबदुल कलाम के कहें दस अनुमल वचनों को जानेंगे नमबर वन रोज सुबा पांच बाते अपने आप से जरूर बोलनी चाहिए हमेशा मेरे साथ है मैं एक विजेता हूँ और आज का दिन मेरा दिन है नमबर टू सपने वो होते हैं जो आपको निंद नहीं आने देते क्योंकि काम्याबी का आनद उठाने के लिए ये जरूरी है 4. आप अपना आने वाला कल नहीं बदल सकते लेकिन अपनी आदत तो जरूर बदल सकते हैं और निश्चित रूप से आपकी आदते आपका आने वाला कल बदल देगी 5. आत्म विश्वास और कठिन परिश्रम असफलता नमक बिमारी को मारने के लिए सबसे बढ़िया दवाई है यह आपको एक सफल व्यक्ति बनाती है 6. सफलता की कहाणिया मत पढ़ो उससे आपको केवल एक संदेश मिलेगा पढ़नी है तो असफलता की कहाणिया पढ़ो उससे आपको सफल होने के विचार मिलेंगे 7. हम केवल तभी याद किये जाएंगे जब हम हमारी यूबा पीड़ी को एक सम्रिद और सुरक्षित भारत दे सके जो कि सांस्कृतिक विरासत के साथ साथ आर्थिक सम्रिद्धी के परिणाम सुरूप राप्त हो 8. अकास के तरफ देखिए हम अकेले नहीं है सारा प्रमान हमारे लिए अनुकूल है और जो सपने देखते और मेहनत करते हैं उन्हें प्रतिफल देने की साजिस करता है 9. किसी वी मज़ब में किसी मज़ब को बनाए रखने या उसे आगे बढ़ने के लिए दूसरे वेक्तिव को मारने को नहीं कहा गया है 10. काला कलर भावनात्मक रूप से बुरा होता है परन्तु हर ब्लैक बोल्ड वी द्यार्थी के जीवन को ब्राइट बनाता है तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई